हेलो प्यारे दोस्तों, मैं सुमित शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल JEET में, जहां पर हम JEE और NEET लेवल की physics, chemistry as well as NEET level की बायोलॉजी और JEE लेवल की मैथ्स करेंगे। <clears throat> तो आज आपको पता होगा कि थर्सडे है, बट आपकी क्लास आ नहीं पाई है ना। तो ये आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में दी जा रही है। अब पता नहीं ये आज रिकॉर्ड होके कल जाएगी या आज ही चली जाएगी, I am not sure about that, but चलो मैं रिकॉर्ड अभी कर रहा हूँ। कुछ ज़रूरी काम था इसलिए मैं आज आपको लाइव क्लास नहीं ले पाया। कल की भी जो लाइव क्लास थी वो मैंने आज अपलोड करी है, मतलब लाइव तो वो हो गई थी बट अपलोडेड आज हुई है, ठीक है। चलिए फिर हम आज की क्लास को शुरू करते हैं। I hope so आप रिवाइज करके आए होंगे पिछली क्लासेस को, ठीक है, जिसमें हमने बिल्कुल जनरल चीज़ों की बात की थी। अब हम आज के topic पे आते हैं। हाँ, तो हम पढ़ क्या रहे थे? प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्ज। चार्ज की हम क्या पढ़ रहे थे? प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे, जिसमें हमने कई सारी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी। जिसमें हमने पहली प्रॉपर्टी जो पढ़ी थी क्या थी कि ये ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ट्रांसफरेबल है। सेकंड हमने क्या पढ़ी थी <clears throat> कि ये स्केलर क्वांटिटी होती है। थर्ड हमने क्या पढ़ी थी कि लाइक चार्जेस हैं तो वो रिपेल करेंगे और अनलाइक हैं तो वो अट्रैक्ट करेंगे, same as human beings. Fourth, conserved रहेगा सिस्टम के लिए, क्या रहेगा? कंजर्व्ड। फिफ्थ, ट्रांसफर कर सकते हो, अच्छा वो तो मैंने बता दिया है ना। फिर इनवेरिएंट, इनवेरिएंट मतलब डू, अरे do not वेराई, मतलब वेरी नहीं करेगा, चाहे आप हाई स्पीड में लेके जाओ या जैसे मर्जी किसी चार्ज बॉडी को लेके जाओ, उसका चार्ज सेम रहेगा, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था एक्सेलरेटेड चार्ज रेडिएट्स एनर्जी, ये जो एक्सेलरेटेड चार्ज है वो एनर्जी रेडिएट करता <coughs> एनर्जी रेडिएट करता है। इसके लिए मैंने आपको क्या बताया था, रेस्ट में है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, ये चलो इसको हम ऐसे बना देते हैं, मतलब मैं बात किसकी कर रहा हूँ, physics का सार, पी के एस नंबर वन की, पी के एस नंबर वन और पी के एस नंबर टू। उसमें हमने क्या क्या किया था, पी के एस वन में हमने किया था क्वांटाइज्ड वाली प्रॉपर्टी, है ना, है ना, सही है। तो सेवेंथ लिख लो पहले, चार्ज इज क्वांटाइज्ड, मतलब Q is equal to N into E, this is very important. और ये था आपका क्या, पी के एस नंबर वन। <coughs> पी के एस टू में क्या था, यदि चार्ज रेस्ट पे है या वेलोसिटी कांस्टेंट है या वेलोसिटी नॉट कांस्टेंट है तो क्या होगा। मतलब अगर मान लो रेस्ट पे है दैट मीन्स एक्सेलरेशन है ही नहीं। ये चलो ऐसा नहीं लिखते वेलोसिटी कांस्टेंट है मतलब एक्सेलरेशन है नहीं, ठीक है। वेलोसिटी नॉट कांस्टेंट है that means acceleration is not equal to zero, इसमें acceleration is equal to zero, ठीक है। तो रेस्ट पे है तो वो क्या करेगा, if the charge is in rest that means वो इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा। कांस्टेंट में है दैट मींस इलेक्ट्रिक फील्ड भी बनाएगा और मैग्नेटिक फील्ड भी बनाएगा, और not constant that means electric field magnetic field तो बनाएगा ही, साथ में रेडिएट करेगा एनर्जी। ये हमने पढ़ा था lecture नंबर वन का रिवीजन में, ठीक है। देखो ये मतलब अब हम आते हैं lecture नंबर टू के मेन चीज़ पे, ठीक है। नाउ lecture टू की कहानी। Charge is always associated with mass. Charge जो है वो हमेशा मास के साथ एसोसिएटेड होगा। मतलब नो मास, अगर किसी बॉडी के पास मास नहीं है that means no charge. This is very important thing. इसको आप क्या बना लो, make it as S cube number, sorry S cube नहीं यार, P K S number three, because ये प्रॉपर्टी भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। <clears throat> अब अगर मैंने कहा कि लेट्स से एक बॉडी है ए, एक बॉडी है B, A gains an electron, B loses an electron. Initially इन दोनों के पास मतलब इनिशियली दे वर न्यूट्रल, ठीक है, ये चीज़ हुई दोनों के साथ। नाउ ए ऑप्शन क्या है, ए ऑप्शन, ए का मास बढ़ गया, बी का मास कम हो गया। बी ऑप्शन, ए का मास कम हो गया, बी का मास बढ़ गया। सी ऑप्शन, ए का मास बढ़ गया, बी का मास बढ़ गया। डी ऑप्शन, ए का मास भी कम, बी का मास भी कम। और E option, A and B mass are same, मतलब इन दोनों के मास सेम है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? अब देखो ये हमने पिछली क्लास में पढ़ा है कि इलेक्ट्रॉन का भी मास होता है, है ना। अब इसके पास इलेक्ट्रॉन आया है, मतलब इसके पास एक इलेक्ट्रॉन का मास भी आया होगा, तो इसका मास बढ़ गया होगा। इससे एक इलेक्ट्रॉन गया है, मतलब इससे एक इलेक्ट्रॉन का मास भी कम हो गया, दैट मीन्स इसका मास कम हो जाएगा और इसका मास बढ़ जाएगा। A option is the correct answer, कि ए का मास बढ़ गया, जिसने इलेक्ट्रॉन लिया उसका मास बढ़ गया और जिसने इलेक्ट्रॉन दिया उसका मास कम हो जाएगा, राइट। चलिए, और मैंने आपको क्या कहा था कि हम पढ़ेंगे कि चार्ज कैसे आप ट्रांसफर कर सकते हो, है ना, how to transfer charge.
ठीक है, इसको सेटिंग में चेंज कैसे करूँ, इसका टेक्स्ट वगैरह चेंज नहीं होगा क्या? और ये क्या हो गया, हटाओ इसे यार, क्या हो गया ये काला काला क्यों लिख रहा है ये, कुछ भी चिट्टा नहीं लिख सकता। रहने देते हैं, है ना, इसको डिलीट करते हैं। अरे हाँ ये आ गया, आ गया, आ गया। हाँ देखो ट्रैगर लिख दिया इसने। हाँ ट्रांसफ़र कैसे करेंगे किसी चार्ज को, ये आपसे अब पूछा गया। तो कैसे करोगे? मैंने आपको तीन मेथड बताए थे पिछले lecture में। सबसे पहला कंडक्शन, जहां पे टच कर रहे हो आप दो बॉडीज को। सेकंड इंडक्शन, टच नहीं कर रहे। थर्ड फ्रिक्शन, रब कर रहे हो। जैसे हम फ्रिक्शन की अगर बात करूं मैं, देखो ये एक बॉडी है, ये दूसरी बॉडी है, इसको आप इस साइड लेके जा रहे हो, इसको आप इस साइड लेके जा रहे हो, और यहाँ पे क्या है, टच है ये आपस में, मतलब रब, रब कर रहे हो ना। Electrons are transferred from any one body to the other, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो जाएंगे, ठीक है कि नहीं। अब मान लो एक ने किया होगा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट, तो जिसने इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया उसके ऊपर कैसा चार्ज आ जाएगा, और जिसने इलेक्ट्रॉन को लूज किया उसके ऊपर कैसा चार्ज आ जाएगा। जिसने लूज किया उसके ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, जिसने एक्सेप्ट किया उसके ऊपर क्या नेगेटिव आ जाएगा। सही नहीं है, है ना। और अगर मैं मास की बात करूं कि फाइनल मास क्या होगा, जैसे मान लो ये है ए, ये है बी, और मैंने कहा कि ए ने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया, बी ने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, तो अब मास क्या होगा, मास फाइनल ऑफ ए, कि ए का फाइनल मास क्या होगा, पहले तो उसका जो इनिशियल मास था, है ना, और उसमें प्लस होगा ना, बिकॉज ए ने तो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया, तो उसमें प्लस हो जाएगा N into E, sorry N electron अगर उसने लिए तो N into mass of one electron, और similarly mass final of B will be M initial of B, मतलब initial mass of B plus जितने इलेक्ट्रॉन उसने दिए, सॉरी इसका माइनस होगा ना, जितने इलेक्ट्रॉन उसने दिए उतना उससे हट जाएगा, है ना। तो ये होगा आपके पास फाइनल मास, ठीक है। सेकंड अपने पढ़ना है कंडक्शन। ये मैंने आपको कई बार बता दिया कि कंडक्शन में क्या होगा, हम किसी दो चीज़ों को आपस में क्या करवाएँगे, टच करवा देंगे। किन्हीं दो चीज़ों को आपस में क्या करवा देंगे, टच करवा देंगे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कंडक्शन बोलेंगे। हम्म, सो जब हम टच करवाएँगे तो कैसे टच करेंगे, टच करने के बाद क्या होगा, ये सब आपको पता होना चाहिए, ये सब आपको पता होना चाहिए। जैसे देखो, if I say you that this was number one body and this was number two body, ठीक है, मैंने क्या कहा, इसके ऊपर है 14 कूलम का चार्ज और इसके ऊपर 22 कूलम का चार्ज है। मैंने इन दोनों के बीच में एक वायर अटैच करके स्विच लगा दिया है बीच में, है ना, मतलब टच कर दिया हमने इनको, और स्विच अगर जब मैंने बंद किया तो क्या होगा, if I just close the switch then what would happen. सबसे पहले तो इनकी आइडेंटिकल होने चाहिए ये, है ना। <clears throat> लेट्स से ये है ना, एक ये है, गोल नहीं होगा क्या, हाँ, तो इफ आई टच देम तो फाइनल केस क्या होगा, दोनों को टच करवाना है तो एक मिनट, ये मान लो ये मैंने दोनों को क्या करवा दिया, टच करवा दिया। येलो कलर के है ना, तो येलो के ही ले लेते हैं। इसके ऊपर है 14 कूलम, इसके ऊपर है 22 कूलम। अब जो इन दोनों की बॉडीज़ को हम एक, एक, एक यूनिट देखेंगे, इन दोनों बॉडीज़ को, इन दोनों बॉडीज़ को हमने एक यूनिट देखा तो इसके ऊपर कितना चार्ज है दोनों के ऊपर, अब नेट चार्ज देखो, अब ये चीज़ मैं बोर्ड पे समझा रहा होता तो कितना मज़ा आता हमें लाइव में, है ना, बट चलो कोई नहीं। अब इनके ऊपर चार्ज कितना होगा, 14 plus 22 that is equal to 36 coulomb, 36 coulomb. And if now I separate these bodies, अब अगर मैं इन दोनों को बॉडीज को सेपरेट कर दूं, ये एक बॉडी, ये दूसरी बॉडी, देखो अब क्या चार्ज हो जाएगा, फोर्टीन, थर्टी सिक्स हो गया ना, 36 का हाफ आ जाएगा, 18 और 18। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि जब मैंने उनको कॉन्टैक्ट में लाया तो दोनों का ऐड होके जब उनको अलग करेंगे तो दोनों का हाफ हो जाएगा। ये चीज़ आपको समझनी है। अब इसका कारण हम अगले चैप्टर्स में देखेंगे, इसका कारण हम अगले चैप्टर्स में देखेंगे। जैसे अब मैंने आपको कहा ये आपका एक स्फीयर है जिसके ऊपर चार्ज क्या है क्यू वन, ये आपका सेकंड स्फीयर है जिसके ऊपर चार्ज क्या है माइनस क्यू टू, ठीक है, मान लो इन दोनों को मैंने कॉन्टैक्ट करवाया, ठीक है, मैंने क्या लिख दिया, कॉन्टैक्ट एंड सेपरेटेड। तो क्या करेंगे अब हम, फाइनल सिनेरियो क्या होगा, पहले हमने कॉन्टैक्ट कराया फिर अगर अलग करवा दिया, इन दोनों का sum that means Q one minus Q two by two, Q one minus Q two by two, ये हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर मैंने ये एक था, ये दूसरा था, क्यू वन क्यू टू, ठीक है, टच करके सेपरेट करवाएगा तो Q one plus Q two by two, Q one plus Q two by two, touch and separated. ये है आपके पास इसका कंसेप्ट। चलिए अब हम आएँगे अपने अगले topic पे, है ना, अपने अगले topic पे आते हैं। इसका नाम है Coulomb's force, या Coulomb's force की जगह हम लॉ लिख लेते हैं तो बढ़िया रहेगा, Coulomb's लॉ, ठीक है, सही है। अब हम क्या देखेंगे Coulomb's लॉ के बारे में। अब फोर्स लगाते हैं दो बॉडीज आपस में, ये तो सबको पता चल गया, पर वो फोर्स जो लगा रहे हैं, अच्छा एक चीज़ तो अभी रहेगी यार, topic तो पूरा हुआ ही नहीं अभी, वो इंडक्शन तो रहता है, इंडक्शन तो रहता है, अभी इंडक्शन करवाना है, है ना, पहले इंडक्शन करेंगे, है ना। इंडक्शन हेडिंग डाल लो, इंडक्शन। देखो इसमें मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है ऐसी क्लास में। इंडक्शन, इंडक्शन में <coughs> इसको आप ध्यान से समझना। जैसे अगर मान लो यहाँ पे एक बंदा, जैसे आपकी क्लास है, है ना, यहाँ पे मान लो कोई, है ना, बैठा हुआ है आपकी क्लास में और यहाँ पे आप हो, तो आपको इसके तक कुछ बात पहुँचानी है, है ना, मतलब मान लो आपको दिल की बात पहुँचानी है तो कैसे पहुँचाओगे, है ना। अब कई बच्चे होंगे जो सीधा जाके हाथ में हाथ पकड़ के मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तो वो हो गया कंडक्शन, ठीक है। प्यार करता हूँ तो दोनों का प्यार, पहले तो इसका प्यार कम इसका प्यार ज़्यादा, दोनों का प्यार जब, मतलब सॉरी, पहले इसने क्या किया, हाथ में जाके हाथ पकड़ के इसको कह दिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इसका प्यार ज़्यादा था इसका प्यार कम था, उन दोनों का प्यार एक होके एंड में दोनों का प्यार आधा आधा हो गया, वो क्या है कंडक्शन। पर अगर, अगर मान लो यहाँ पे भी कोई और बच्चा बैठा है, यहाँ पे कोई और बैठा है, यहाँ पे कोई और, ऐसे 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 बंदे बैठे हुए हैं, है ना। इसको अपनी बात यहाँ तक पहुँचानी है पर ये कह नहीं पा रहा। ये इसको कहेगा, ये इसको कहेगा, ये इसको कहेगा, ये इसको, ये इसको, आगे तक जाते जाते ऐसे इसकी बात यहाँ पे पहुँचेगी। ये क्या है? कंडक्शन। वो बिना कांटेक्ट में आए, विदाउट कांटेक्ट, अरे विदाउट कांटेक्ट वो अपनी बात कह रहा है, मतलब चार्ज का ट्रांसफर विदाउट कांटेक्ट हो रहा है इसमें, ठीक है। तो अब कैसे होगा वो देखो। इंडक्शन को समझने से पहले आपको समझ लेना है अर्थिंग के बारे में। अर्थ का कैपेसिटेंस बहुत हाई है। अब कई बच्चों को ये समझ नहीं आएगा <clears throat> क्योंकि ये इस चैप्टर का है ही नहीं, बट कईयों को पूछना होता है इसलिए मैं पहले ही बता रहा हूँ, ये अगले चैप्टर में आएगा आपको, ठीक है। तो ये मान लो मैंने एक बॉडी ली है, इसके अंदर ऐसा चार्ज है, है ना, ये इसकी मैंने अर्थिंग कर दी। अर्थिंग क्या होता है कि ना आप अर्थ के साथ किसी मेटल के उसको जोड़ देते हो बॉडी को, ठीक है, अर्थिंग ही होती है, ठीक है। मैंने इसकी अर्थिंग कर दी। अब अर्थ के पास इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, ये भी मान लो, मतलब अर्थ इलेक्ट्रॉन ले भी इनफाइनाइट दे सकता है और दे भी इनफाइनाइट सकता है। अब यहाँ पे इस बॉडी में से अर्थ क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा कि इलेक्ट्रॉन देगा, ये बताना है आपको। अर्थ इस बॉडी में से इलेक्ट्रॉन लेगा कि इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये आपको मुझे बताना है। हम्म, बोलो। If I earth this body, तो इलेक्ट्रॉन लेगा अर्थ कि इलेक्ट्रॉन देगा, ये आपको बताना है मेरे को। चलो ऐसे समझने से अच्छा ना हम पहले ना क्या करते हैं, मैं आपको पूरा सिनेरियो समझाता हूँ। पहले तो इसको पहले सिलेक्ट करो, अभी इसकी अर्थिंग ना करके हम इसको कॉपी करके पहले इंडक्शन करवाते हैं, सही है ना। अब देखो, हाँ ये एक बॉडी, ठीक है, ये मान लो एक न्यूट्रल बॉडी। सबसे पहले सबसे पहले हमने क्या ले लिया, एक neutral body, plus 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 minus minus minus, इसमें तीनों बराबर हैं, मतलब दोनों बराबर हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। अब इसके पास हम एक रॉड को लेके आए जिसके ऊपर मान लो नेगेटिव चार्ज है, मान लिया हमने उसके ऊपर क्या चार्ज है, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। ये एक पोडियम है, ठीक है, और ये इंसुलेटिंग पैड लगा हुआ है नीचे। इंसुलेटिंग क्यों? ताकि इसका चार्ज डायरेक्टली अर्थ के अंदर ना चला जाए, ठीक है। अब ये नेगेटिव चार्ज है और ये भी नेगेटिव है, तो ये इसको रिपेल करेगा, तो यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये उस साइड चले जाएंगे, है ना, सही बात है कि नहीं। तो अब इसका फाइनल सिनेरियो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन उस साइड चले जाएंगे, अब आपने चार्ज इंड्यूस नहीं किया है, charge is not induced now, but polarity has been developed. मतलब आपने पोलैरिटी ले आए हो आप, पोलैरिटी मतलब पॉजिटिव एक साइड नेगेटिव एक साइड, ये ले आए हो आप, ठीक है। अब बोले पोलैरिटी से क्या हो गया, पॉपुलैरिटी थोड़ी आई, पोलैरिटी आई है, ठीक है। <clears throat> अब जब हम इसकी अर्थिंग कराएँगे ना इस बॉडी की, तब हमें पता होना चाहिए क्या होगा, तो वो हम आपको यहाँ पे बताते हैं। तो मैंने कहा कि अर्थ के पास कैपेसिटेंस बहुत हाई है, अर्थ इलेक्ट्रॉन ले भी इन्फाइनाइट सकता है, इलेक्ट्रॉन दे भी इन्फाइनाइट सकता है, राइट। तो अब इस केस में अर्थ क्या करेगा <clears throat> वो आपको पता होना चाहिए। तो वो इलेक्ट्रॉन दे देगा, बिकॉज अर्थ देखो दोनों चीज़ें बराबर हैं तो वो दे देगा, है ना। अर्थिंग करवाओगे तो वो इलेक्ट्रॉन दे देगा, और अगर वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, अगर वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, बिकॉज ऐसा तो नहीं है ना कि पूरा पॉजिटिव है या पूरा नेगेटिव है। अगर मान लो मैंने कहा, अगर मान लो मैंने कहा एक बॉडी है जिसके अंदर ऐसा है मान लो, तो इसमें क्या करेगा वो इलेक्ट्रॉन दे देगा, बॉडी इलेक्ट्रॉन दे देगी अर्थ को, बिकॉज इसके अंदर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और करंट की डायरेक्शन इसकी बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी, इसके बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी, ठीक है। ये आपके पास बॉडी बनी हुई है। अब इसी को अगर मैंने उल्टा कर दिया, मतलब बॉडी के अंदर मैंने पूरा पॉजिटिव कर दिया है ना, नेगेटिव की जगह देखो positive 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 positive, इस तरह से कर दिया मैंने हर जगह पॉजिटिव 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 पॉजिटिव। तो अब अर्थ इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, अब अर्थ इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, बिकॉज अर्थ के पास इनफाइनाइट इलेक्ट्रॉन्स हैं। देखो ये चीज़ कई बच्चों को पचेगी नहीं, पर आप याद कर लो ना अगर आपको नहीं समझ आ रही ये चीज़, ठीक है। अर्थ इनफाइनाइट इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है, अर्थ इनफाइनाइट इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, सही बात है, ठीक है। अब अगर मैंने क्या किया इस केस में अर्थिंग करवाई इस बॉडी की, एक मिनट यार फोन आ रहा है, मैं देख के आता हूँ।
सो सॉरी, है ना। तो अब अगर मैं इसका आपके पास इसकी वो करवा दूँ, है कहाँ गई वो बॉडी, हाँ, positive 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 negative negative negative, ऐसा है, है ना। इसके हम इसके पास नेगेटिव चार्ज लेके आए हैं, हैं उल्टा बना दिया हमने, ऐसे है, है ना। अब मैंने इसकी अर्थिंग करवा दी, ठीक है। If I now earth this body तो क्या होगा, है ना। मैंने अगर इसकी अर्थिंग करवा दी तो क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि what if I earth this body, what if I earth that body, है ना। तो इसके अंदर देखो हम क्या करेंगे, इसके इलेक्ट्रॉन चले जाएँगे अर्थ के अंदर, है ना, बिकॉज अर्थ के पास क्या है, इनफाइनाइट कैपेसिटेंस है, ठीक है। इसके इलेक्ट्रॉन चले जाएँगे अर्थ के अंदर, तो इसके बॉडी कैसी हो जाएगी, देखो पॉजिटिवली चार्ज होगी। Now the charge is induced, now charge is induced. I hope so ये क्लियर है, बट मेरे को मतलब थोड़ा सा एनर्जी फील नहीं हो पा रही, ठीक है, जो लाइव क्लास में होती थी, ठीक है। इफ आई से, ओ यार, the body is like this, ठीक है, इसके पास मैं पॉजिटिव की जगह, पहले मैं पॉजिटिव लेके आया था, नेगेटिव की जगह पॉजिटिव बॉडी लेके आया हूँ, नेगेटिव की जगह पॉजिटिव बॉडी लेके आया हूँ, तो क्या होगा, पॉजिटिव लेके आया हूँ तो यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव आ जाएगा। इसको मैंने क्या करवा दिया, अर्थ करवा दिया। नाउ व्हाट वुड हैपन, अब इस बॉडी में क्या होगा, उल्टा हो जाएगा, मतलब अब इसके अंदर negative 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 ज़्यादा हो जाएगा as compare to positive. Positive वाले रहेंगे तो यहीं पे, बिकॉज पॉजिटिव मूव तो कर नहीं सकते, है ना। तो इसके अंदर चार्ज डेवलप हो जाएगा, अर्थिंग हटाने के बाद नेगेटिव चार्ज विल डेवलप, चाहे पॉजिटिव भी है पर नेगेटिव इज मोर, ठीक है, नेगेटिव इज मोर, बिकॉज अब इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएँगे, यहाँ, ठीक है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, देखो जब आप पॉजिटिव बॉडी लेके आ रहे हो तो नेगेटिव बनेगी, जब आप नेगेटिव बॉडी लेके आ रहे हो तो पॉजिटिव बनेगी। आपको बस ये याद रख लेना है। आपके सारे QUESTIONS और सारे QUESTIONS का हल, हाँ, इ-, इस अर्थिंग के कंसेप्ट को ना हम अगले चैप्टर में और डिटेल में पढ़ेंगे, तो तब आपको बढ़िया तरीके से समझ आ जाएगा। अभी अगर किसी को समझ नहीं आया तो वो इतना याद रख ले, अगर आप पॉजिटिव बॉडी लेके आए हैं पास में तो मतलब end result will be negative, अगर आप नेगेटिव लेके आए तो end result will be positive, ठीक है। जैसे लेट से मैंने क्या किया, एग्जाम्पल दिया आपको कि एक आपके पास ये बॉडी है और एक आपके पास ये बॉडी है, और इन दोनों को मैंने जोड़ दिया इस तरह से, है ना।
ये आपके पास क्या है, insulating pad for the first body, ये आ गया सेकंड बॉडी, अरे सेकंड बॉडी का, और ये दोनों इस तरह से ग्राउंड से ज्वाइंट है, है ना, ऐसे। अब मैंने क्या किया, इसके इन इस पूरे सेटअप में, इस पूरे सेटअप में देखो positive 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 negative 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 positive negative positive negative positive negative, ऐसे था इनिशियल केस। मैंने क्या किया, इसके पास में लेके आया क्या, एक positively charged body. Now you will be telling me the final scenario, this is your homework let's say, है ना, बिकॉज ये हम अगले, जब अगले lecture में आपको करवाऊंगा ना, तो मोस्ट यू नो मतलब ज़्यादातर मतलब केस यही है कि मैं आपको लाइव लूँगा अगला lecture, तो उसमें आपको क्लियर भी हो जाएगा अर्थिंग अगर आपको अभी समझ नहीं आई। और अगर आपको मान लो उसमें भी क्लियर नहीं हो रहा तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं अर्थिंग के ऊपर अलग से डिटेल वीडियो लेके आऊँगा। पर पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस वाले चैप्टर में ही हम अर्थिंग के बारे में पढ़ेंगे डिटेल में, ठीक है। एडवांस lecture भी होता है उसके लिए, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अगले topic पे, जो कि क्या है, Coulomb's force, जो कि आज का हमारा लास्ट topic होगा, Coulomb's force. It is the force between two charged particles. Coulomb ने क्या कहा, that F is equal to, जो फोर्स है ना चार्ज पार्टिकल्स के बीच में, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उनके चार्जेस के प्रोडक्ट के, एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल है उनके चार्जेस के डिस्टेंस के बीच में, चार्जेस के डिस्टेंस के, ठीक है। तो ये क्या है, प्रोडक्ट ऑफ चार्ज, और ये क्या है, square of distance between charges, ठीक है। ये कूलम ने कहा। अब जब हमने इन दोनों को एक साथ लिखा, that means F is F is directly proportional to Q one Q two by R square. जैसे ये आपका चार्ज है क्यू वन, ये आपका चार्ज है क्यू टू, है ना, इन दोनों के सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस कितना है, आर वन या मान लो आर। तो ये है आपके लिए इस तरह से, ठीक है। तो एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अब हमने इसको जब हटाया तो हमें मिला F equals K Q one Q two by R square, that is equal to K की वैल्यू हमने देखी तो कितनी मिली, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Note डालिएगा, हाँ अभी आपके मन में बहुत सारे QUESTIONS होंगे, वो मैं बताऊंगा। Value of K is not fixed, K की वैल्यू फिक्स्ड नहीं होती, it is not fixed, it varies with medium between charges.
अगर मान लो चार्जेस के बीच का मीडियम पानी है, दैट मीन्स अगर मान लो ए चार्ज वन है, ये चार्ज टू है, क्यू वन क्यू टू, ये मान लो एयर है बीच में, यहाँ पे चार्ज एफ है, तो सेकंड मीडियम अगर मान लो मैंने क्या ले लिया, इन दोनों को चार्जेस में मैंने वाटर में डाल दिया, ये आपका मीडियम टू हो गया, क्यू वन क्यू टू। अब जो है फोर्स कितना होगा, F two. F two is not equal to F, this is very important thing. अब वो फोर्स कितना होगा वो भी पता होना चाहिए। उससे पहले हम आपको बताएंगे एप्सिलॉन नॉट। इसको क्या बोलते हैं, epsilon naught, permittivity of free space. अब परमिटिविटी क्या होता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। परमिटिविटी मीन्स परमिशन, लिख लो, permission given by a material to resist the charge, to resist the force in that particular medium. ठीक है, ठीक है, परमिशन जो एक मीडियम दे रहा है किसको, खुद को ही, कि वो कितना चार्ज रोकेगा कितना चार्ज जाने देगा, उसको हम बोलते हैं एप्सिलॉन। फ्री स्पेस की इस परमिशन को हम क्या बोल देते हैं, एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, और अगर मान लो मैंने कहा कि एप्सिलॉन मीडियम क्या है, तो वो है कि वो परमिशन कितनी है, कितनी परमिशन है जो वो दे रहा है अपने मीडियम को कि वो उस चार्ज के बीच के फोर्स को रहने दे या कितना रहने दे, ये आपको ये बता रहा है। ठीक है, ये आपको ये बता रहा है। I hope so now this is clear for you. ठीक है, आज के lecture में हम इत-, इतना ही रखेंगे topic को, बिकॉज बाकी चीज़ें हम अगले lecture में लाइव में ही कवर करना पसंद करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय श्री राम, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, राधे श्याम।